नमस्कार बच्चों। सेतु गणित सेतु अभ्यासक्रम इसका आज आठवां दिन है और आज के दिन में हम लोग देखने वाले हैं अभाज्य संख्या और भाज्य संख्या और उसी तरह सह अभाज्य संख्या। तो देखो, सबसे पहले हम लोगों को अभाज्य संख्या किसको कहते हैं और भाज्य संख्या किसको कहते हैं वो समझ लेने का है। अभी देखो, यहाँ पर जिस संख्या के एक और स्वयं वही संख्या यही विभाजक होते हैं उनको अभाज्य संख्या कहा जाता है। जैसे कि टू, दो दो है, ये है संख्या जो है इसके सिर्फ एक और दो यही उसके विभाजक है। तीन, इसके एक और तीन यही विभाजक है और उन्नीस, इसके भी एक और उन्नीस यही विभाजक है। मतलब जिस संख्या के सिर्फ एक और स्वयं वही संख्या ये दो विभाजक होते हैं उनको अभाज्य संख्या कहा जाता है। उसके बाद देखो चार, छः, सोलह, इन संख्याओं के दो या दो से ज़्यादा विभाजक होते हैं तो ऐसी संख्याओं को भाज्य संख्या कहा जाता है। जैसे कि हम समझ लो दो, दो सॉरी चार, चार के विभाजक कौन कौन से हैं, एक, दो और चार है। छः के विभाजक कौन से है, एक है, दो है, तीन है और छः भी है। सोलह के एक है, दो है, चार है, आठ है, सोलह है। मतलब ये दो से अधिक विभाजक है, इनको भाज्य संख्या कहा जाता है। उसके बाद आ, संख्या एक, ये जो संख्या है इसका कोई भी विभाजक नहीं है, ये सिर्फ अकेली है, इसलिए इस संख्या का एक भी विभाजक न होने के कारण ये भाज्य संख्या भी नहीं है और अभाज्य संख्या भी नहीं है। उसके बाद देखो सह अभाज्य संख्या किसको कहते हैं, तो देखो सह अभाज्य संख्या मतलब अभी देखो यहाँ पर बारह और अठारह इनके विभाजक देखो, तो बारह के विभाजक कौन कौन से हैं, एक, दो, तीन, चार, छः, बारह। अठारह के विभाजक कौन से हैं, एक, दो, तीन, छः, नौ, अठारह। अभी यहाँ पर इन दोनों के सामान्य विभाजक ज्ञात करने हैं, तो इन दोनों के सामान्य विभाजक एक है, दो है, तीन है और छः है, तो ऐसे ये सामान्य विभाजक है। हाँ, अभी उसके बाद है दस और इक्कीस के देखो, दस के सामान्य विभाजक एक, दो, पाँच, दस, सॉरी एक के, हाँ, और इक्कीस के हैं एक, तीन, सात, इक्कीस। अभी इसमें से <clears throat> सिर्फ एक यही विभाजक जो है वही सामान्य है, बाकी सभी विभाजक जो है वो अलग अलग है। तो इस तरह से ये जो संख्याओं की जोड़ी है इनका केवल एक यही विभाजक सामान्य है, इनको सह अभाज्य संख्या कहा जाता है। मतलब देखो जिन दो संख्याओं का केवल एक सामान्य विभाजक एक होता है उन्हें सह अभाज्य संख्या कहते हैं। अभी देखो इसकी जानकारी के आधार पर तुम लोगों को ये प्रश्न <coughs> स्वाध्याय जो है आठवां हल करना है। देखो स्वाध्याय आठवां है, आठवां दिन है, संख्या ज्ञान भाज्य और अभाज्य संख्या। तो इसमें देखो आपको एक से बीस तक के प्रश्न पहला है, एक से बीस तक की संख्याओं में आ, में से सभी अभाज्य संख्याएं लिखो। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक से लेकर बीस तक की सभी संख्याएं लिखकर उनके पहले विभाजक लिखना पड़ेगा। और विभाजक लिखने के बाद अभाज्य संख्या किसको कहते हैं कि जिनका केवल एक और वही संख्या, ये दो ही विभाजक है उनको अभाज्य संख्या कहा जाता है, इसलिए उनको लिख, आपको गोल करना पड़ेगा। दूसरा है 21 से लेकर 50 तक की संख्याओं में सभी भाज्य संख्याएं लिखो। अभी फिर से 21 से लेकर 25 तक की संख्या जो है उनके विभाजक लिखने के हैं और विभाजक लिखने के बाद कौन कौन सी संख्या से दो से ज़्यादा विभाजक है तो उनको भाज्य संख्या कहेंगे, इसलिए वो अलग लिखना है। प्रश्न तीसरा है, निम्नलिखित संख्याओं में अभाज्य संख्याओं के चारों ओर गोल का चिन्ह बनाओ। अभी देखो अभाज्य संख्या का मतलब आपको मालूम हो गया कि जिसके सिर्फ केवल दो ही विभाजक होते हैं, एक और वही संख्या। अभी चौबीस, चौबीस के बहुत सारे विभाजक है, इसलिए ये अभाज्य संख्या नहीं है। इकतीस, इसका एक और इकतीस ये दो ही संख्या विभाजक है, इसलिए ये अभाज्य संख्या, इसलिए इसको गोल करना है। बस उनचास, बारह, तेईस, अड़तालीस, उनसठ, चौहत्तर, उन्यासी, दस और इक्यानवे, इनका भी आपको इसी प्रकार करना है। प्रश्न चौथा है, यह निर्धारित करो कि क्या नीचे दी गई जोड़ियाँ की संख्या सह अभाज्य संख्या है क्या। इसके लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, अभी चौदह और इक्कीस इनके आपको विभाजक लिखने पड़ेंगे और इनका केवल एक यही अगर विभाजक समान आया, सामान्य आया तो वो असह अभाज्य संख्या की जोड़ी होगी। तो इसके लिए भी आप लोगों को ये सभी संख्याओं के पहले विभाजक लिखने पड़ेंगे और बाद में उसमें से आपको तय करना है कि ये सह अभाज्य संख्याओं की जोड़ी है या नहीं। उसके बाद देखो प्रश्न पांचवा है, एक से लेकर सौ तक की संख्याएं लिखनी है, उसमें से दो से विभाज्य होने वाली संख्याओं को चार, चार और नीले रंग वाले वृत्त बनाओ। मतलब क्या, दो से जिन संख्याओं को विभाज्य हो मतलब भाग जाता है उनको गोल करना है। उसके बाद पाँच से विभाज्य होने वाली संख्याओं को चारों ओर लाल रंग वाले वृत्त बनाओ, यानी पाँच से विभाज्य होने वाली संख्याओं का गोल करना है। और उसके बाद एक से लेकर सौ तक के अभाज्य संख्याओं को गोल करो और तिरछी पाई खींचो, यानी एक से लेकर सौ तक संख्या लिखकर उनमें अभाज्य संख्या जो रहेगी जिनके केवल दो ही विभाजक है उनको आप लोगों को गोल करके उसको तिरछा काट मारना है। तो इस तरह से आपको ये वीडियो देखकर आप लोगों को अच्छी तरह से ये हल अपने कॉपी में हल करना है।